दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका परीक्षा खबरी में और आज है 5 जून 2020। दोस्तों एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो धैर्य, लक्ष्य के प्रति समर्पण, समर्पण मतलब समझते हैं ना, जैसे आप अपने प्रेमी या प्रेयसी के प्रति समर्पण रखते हैं, समर्पण का भाव, उसको पाने की इच्छा, जो जुनून होता है, धैर्य, लक्ष्य प्रति समर्पण, अर्थात आप अपनी किताबों से इश्क कर लीजिए, वो सब कुछ आपको दे देंगे जिसका आपने सपना देखा होगा। लेकिन इसके लिए समर्पण आवश्यक है, धैर्य आवश्यक है और जुनून आवश्यक है। ये तीन चीज़ों का जब मिश्रण रहेगा ना, तो आपको सफलता तक पहुंचने से कोई नहीं रोक सकता है। आपने जो टारगेट फिक्स किया है वहां तक पहुंच के ही रहेंगे आप, उससे आगे निकल जाएंगे। ये टारगेट, अ, मिले ना मिले, लेकिन इससे भी बड़ा टारगेट आपको ज़रूर मिल जाएगा। ठीक है, तो इसलिए इस बात को ध्यान रखें। तो परीक्षा खबरी के डेली के इस वीडियो में सुबह साढ़े आठ बजे जो आता है, इसमें हम करंट अफेयर्स और परीक्षाओं जुड़ी खबरें साझा करते हैं। दो तीन दिन से आपके कोई प्रश्न मुझे नहीं प्राप्त हो रहे हैं, इसलिए मैं आपके प्रश्न पर उत्तर देता हूं। सूचनाएं जो है मैक्सिमम जो आप प्रश्न करते हैं उस पर देते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं करंट अफेयर्स को। 5 जून है आज और आज एक महत्वपूर्ण दिवस है, विश्व पर्यावरण दिवस है। पर्यावरण असंतुलन और संतुलन के मध्य बहुत सारी बहसें इस समय हो रही हैं कि पर्यावरण को मानव ने तहस नहस कर दिया, अंधाधुंध प्रकृति का दोहन किया, संसाधनों का दोहन किया, प्रकृति असंतुलित हो गई, तो उसने संतुलन कायम रखने के लिए तमाम तरह के इस समय जो है जो कुछ दिख रहा है, चाहे वो टिड्डियों का जो आक्रमण हो, चाहे फिर चाइना से फैला वायरस हो, कोरोना वायरस हो, अन्य वायरसेस हो, या फिर लगातार आ रहे चक्रवात और ख़तरनाक चक्रवात, सुपर साइक्लोन जो आ रहे हैं, उनसे जो तबाही मच रही है, न सिर्फ भारत में अपितु दुनिया भर में आप देख रहे हैं कुछ न कुछ अप्रिय घटना हो ही रही है, अवांछित घटना हो ही रही है। तो लोग इसको प्रकृति से जोड़कर देख रहे हैं, पर्यावरण से जोड़ कर देख रहे हैं कि पर्यावरण जो असंतुलित हो गया था, प्रकृति में इतनी क्षमता है कि वो अपने आप को संतुलित करने के लिए वो पर्याप्त सक्षम है। वो थोड़ा सा कष्ट दे करके इस धरती पे रह रह, रह रहे जीवों, प्रकृति के लिए तो हम भी जीव ही हैं, स्वयं को मानव समझें हम, कितना भी घमंड हो जाए, लेकिन प्रकृति के लिए एक छोटे जीव हैं, तुच्छ प्राणी मात्र हैं, जैसे कि अन्य प्राणी हैं। ये बात अलग है कि हमको कुछ ज़्यादा दिमाग दे दिया, बुद्धि, ब्रेन ऐसा दे दिया, उससे हम सब कुछ कंट्रोल कर सकते हैं। सब कुछ मतलब कि जो हम, जो हम कर चुके हैं, जिस, जितना हम कर सकते हैं उतना कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। बाकी तो प्रकृति अगर जब कहर बरपाती है तो कंट्रोल कोई नहीं कर पाता है, लेकिन मनुष्य सक्षम है। प्रकृति का सबसे ज़्यादा अगर कहा जाता है कि प्रकृति ने सबसे ज़्यादा दया अगर किसी पर बरसाई है तो मनुष्य पे, हर तरह का आनंद ले सकता है। तो इस समय चर्चा में है, काफ़ी समय से है, लेकिन वर्तमान में ज़्यादा। तो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, स्वयं भी ये वीडियो बनाने के बाद ये कार्य करने जा रहा हूँ कि दो तीन पेड़ आज के दिन, चार पांच जो भी हो, लगा देते हैं, ठीक है ना। अच्छा लगेगा, काफ़ी संतुष्टि मिलेगी, आप करके देखना। ये पर्यावरण के लिए कुछ ना कुछ आप करें और उसको महसूस करें कि हाँ, फील करें कि हम प्रकृति को एक उसका मानवीकरण कर लें कि हाँ, हम कुछ, अगर सब कुछ हमको मिला है तो हम कुछ योगदान दे रहे हैं, ठीक है ना। अगर हम कहीं पर नुकसान कर रहे हैं तो कहीं पर हम अच्छा भी कर रहे हैं प्रकृति को बचाने के लिए। तो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। इसकी घोषणा जो है 1972 में संयुक्त राष्ट्र के द्वारा की गई थी और पहली बार कब मनाया गया था ये प्रश्न भी आ चुका है। 1974 में ये पहली बार मनाया गया था, 5 जून 1974 को। 5 जून को मनाने के दो कारण हैं और दोनों उसी समय उसी दिन घटित हुए थे। क्या कारण है? 5 जून 1972 से 16 जून 1972 तक स्वीडन की राजधानी और सबसे बड़े शहर जो स्वीडन का है स्टॉकहोम, वहां पर एक सम्मेलन होता है और यह पर्यावरण पर चिंता व्यक्त करने के लिए प्रथम विश्व मानव पर्यावरण सम्मेलन होता है। विश्व में पहला वैश्विक सम्मेलन होता है पर्यावरण पर चिंता व्यक्त करने के लिए और ये संयुक्त राष्ट्र सभा के द्वारा आयोजित कराया जाता है। क्लियर है? तो ये 5 जून से 16 जून 1972 को ये सम्मेलन होता है और 5 जून 1972 के दिन ही यूएनईपी की स्थापना हो जाती है, यूनाइटेड नेशंस इन्वायरमेंटल प्रोग्राम, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की स्थापना हो जाती है। संयुक्त राष्ट्र कार्यक्रम, पर्यावरण कार्यक्रम, ये पर्यावरण संरक्षण के लिए विश्व वैश्विक कार्यक्रम चलाता है, इस पर काम करता है, तमाम इसके अंतर्गत कार्य करने वाली संस्थाएं हैं उनके थ्रू। तो यूएनईपी की स्थापना 5 जून उन्नीस सौ बहत्तर, बहत्तर को हुई थी। इसी दिन ये स्टॉकहोम सम्मेलन शुरू हुआ था। तो इन दोनों के उपलक्ष्य में संयुक्त राष्ट्र सभा द्वारा घोषित किया गया कि 5 जून को पर्यावरण सम्मेलन, पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाएगा। तो 1974 से मनाया जाता है। यूएनईपी के राजधानी, यूएनईपी की जो का हेडक्वार्टर जो है वो नैरोबी में है, केन्या की राजधानी नैरोबी में, अफ्रीका में।
अच्छा, ये रही जानकारी। इस बार की थीम याद रखिएगा, जो 2020 की थीम है, समय और प्रकृति, टाइम एंड नेचर 2020 की थीम है। ये पूछा ही पूछा जाएगा जो भी आपका एग्जाम होगा इस बार। तो 2020 की थीम समय और प्रकृति, टाइम एंड नेचर। एक बात ध्यान रखिएगा, जो बीईओ का जैसे एग्जाम है उसका पेपर मान लीजिए, मैं आपको बताऊंगा कि पेपर बना है कि नहीं बना है, करंट अफेयर्स कब तक कब पढ़ना, लेकिन पूछ सकता है, पुरानी थीम भी पूछता है। तो 2019 की जो थीम थी बीट द एयर पॉल्यूशन, वायु प्रदूषण को खत्म करना, ये भी आप याद रखिएगा। आपके पीसीएस प्रीलिम्स 2020 में भी ये पर आ, आ सकता है। तो 2019 की भी थीम, 2020 की थीम दोनों ही आपको याद रखना है। इस बार की जो थीम है, मतलब आज की, समय और प्रकृति, टाइम एंड नेचर है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट ट्रस्ट, ये क्या है? तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर पोर्ट ट्रस्ट का नाम रखा गया है, जो जो पहले कलकत्ता या कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट कहलाता था। तो कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नया नाम श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट ट्रस्ट रख दिया गया है, ध्यान रखिएगा। I can't breathe, I can't breathe दरअसल एक स्लोगन है वर्तमान में नस्लीय भेदभाव के खिलाफ यूएसए में जो चल रहा है, तीव्र आंदोलन चल रहा है। इसमें हिंसक और अहिंसक दोनों प्रकार के आंदोलन चल रहे हैं। तो हिंसा भी काफ़ी वहाँ हुई है, आगजनी आदि हुई है। आप देख रहे हैं अमेरिका की इस समय क्या स्थिति है। दरअसल हुआ क्या कि जॉर्ज फ्लॉयड नामक एक नागरिक की अमेरिकी पुलिस के द्वारा, ये जॉर्ज फ्लॉयड ये अश्वेत नागरिक थे, इनकी अमेरिकी पुलिस के द्वारा गला दबाकर निर्मम हत्या कर दी जाती है। जब गला दबाया जा रहा था तो इनके अंतिम जो शब्द थे वो थे आई कांट ब्रीथ, अर्थात मैं सांस नहीं ले पा रहा हूं। यही जो है बाद में अभी जो आंदोलन चल रहा है वहां पर, ठीक है, नस्ली इस हिंसा के खिलाफ, उसका ये स्लोगन बन गया है आई कांट ब्रीथ। ये उनके अंतिम शब्द थे, ठीक है ना। आईपीसीसी के बारे में आज हम आपको बताते हैं। किसी ने पूछा था, प्रश्न किया था, तो आईपीसीसी के बारे में इतना जानिए कि जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल है जो जलवायु परिवर्तन पर नियमित वैज्ञानिक आकलन और जलवायु परिवर्तन के संरक्षण के लिए या पर्यावरण संरक्षण के लिए विकल्प आदि उपलब्ध कराता है, सुझाता है। और यह यूएनईपी और डब्ल्यूएमओ एक प्रकार से यूएन के अंतर्गत ये संस्था है। ये दोनों ही संस्थाएं यूएनईपी और डब्ल्यू यूएनईपी के बारे में हमने आपको बताया, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। और डब्ल्यूएमओ क्या है दोस्तों? विश्व मौसम संगठन, विश्व मौसम संगठन है। इसका मुख्यालय जो है जेनेवा में स्विट्जरलैंड में है। 23 मार्च 1950 को इसकी स्थापना की गई थी। ये भी संयुक्त राष्ट्र का एक विशिष्ट निकाय है। तो इन दोनों के अंतर्गत आईपीसीसी की स्थापना 1988 में की गई थी।
इसका हेडक्वार्टर जेनेवा में है। जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी panel, inter governmental panel on climate change. IPC की, आईपीसीसी की तमाम रिपोर्ट्स आती हैं जो काफ़ी चर्चा का विषय रहती हैं, जिन पर हम अलग पर्यावरण के सब जब आपको पढ़ाएंगे कॉन्सेप्चुअल वीडियो तो उसमें हम वृहत स्तर पर या कभी कोई ऐसा टॉपिक आ जाता है परीक्षा खबरी में भी तो हम अवश्य चर्चा करेंगे। आपके यदि कुछ और प्रश्न हो, कुछ और आप किसी टॉपिक पे अगर, अगर यदि चाहते हैं तो हम परीक्षा खबरी में उस टॉपिक को शामिल करके उसका करंट अफेयर्स से जो जुड़ा हुआ पोर्शन अगर करंट में कोई चर्चा में है तो हम चर्चा कर दिया करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों आज को आपको बताना चाहता हूँ, जो लोग प्लस कोर्स में Unacademy प्लस कोर्स को ज्वाइन किए हैं वो हमको जो नंबर मैंने आपको बताया वहाँ पर संपर्क ज़रूर करें और बता दें कि आपने एडमिशन ले लिया है, ताकि मुझे पता रहे और मैं आपकी हेल्प वहाँ पर कर सकूँ। Unacademy प्लस पे आपको जो फ़ायदे मिलेंगे वो हम आपको बता चुके हैं कि आप एक दो वर्ष के लिए Subscription लीजिए। ये लर्निंग ऐप है, यहाँ पर आप जाइए, प्लस Subscription में जाइएगा। UPPSC में आपको अगर एडमिशन लेना है, UPPSC या किस में भी आप ले रहे हैं, तो यहाँ पे कोई भी कोर्स, कोई भी सब्जेक्ट विथ पीडीएफ एक टाइम ड्यूरेशन में, लाइव क्लासेस, इसके अलावा क्विज, डाउट क्लियरिंग सेशन सब आपको लाइव मिलेगा। और अगर लाइव नहीं हो पाया कोई क्लास तो उसको बाद में भी देख सकेंगे, डाउनलोड कर सकेंगे, वीडियो भी, पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकेंगे। इंटर रेफरल कोड में जाएंगे आप तो वहाँ पर आपको UD10, ये मेरा रेफरल कोड है, इसको अवश्य आपको टाइप करके ज्वाइन करना है। ज्वाइन करने के बाद एक या दो वर्ष के लिए जो भी आप ज्वाइन करेंगे आपको उतने समय के लिए ये सुविधा मिलेगी। इसके अलावा थ्री मंथ सिक्स मंथ का भी कोर्स है, तो आपको UPPSC, UPPSC संबंधित सारे सब्जेक्ट, जो भी विषय आप पढ़ना चाहो, कोई लिमिट नहीं है, कोई भी क्लास आप ले सकते हो, किसी भी की भी क्लास ले सकते हो। तो अच्छा कोर्स है, आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। अपना अनुभव भी हमको बताइएगा, अभी तक जो लोग कर रहे हैं उनका अनुभव काफ़ी अच्छा रहा है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेरी इस वीडियो का, करंट अफेयर्स की वीडियो का लाभ उठा सकें। बहुत बहुत धन्यवाद।